लालो फ्रेंग्स गुद मॉर्णिंग कैसे आप सब आप आप सभी अच्छी होंगे और अभी मेरी पूजा खतम हो गई है तो अभी चलिए मैं फटाफट ब्रेक्फास्ट बना लूँ बच्चे बाहर गए हैं अपने पापा के साथ हो लो वाकिंग के लिए और मैं जा रही मुझा मुभी के दाने दने आप चिया और मुझे का चामो जायां गया लोक भूई तो इसमें फ।darह सब हाउद बाहर है अब मैं इसमें हल्दी पाउडर डे रही हुँ आ इसे आप में आप हल्दी को पका लिए मिर्च में ऑड़ए का इस वज़ इसमें प्यास में हल्दी डाल दी हूँ और फिर गया इसमें पुहा तो यहां पे हमारी breakfast के लिए पुहा बस तयार होने वाली है और यह बहुत ही जल्दी बन जाता है breakfast अगर हमारे पस time नहीं हो तो हम लोग जल्दी में बस पुहा बना सकते हैं breakfast के लिए तो जबी मेरे साथ ऐसा होता है न मुझे morning में बहुत कम time बचता है तो मैं फटा फट पुहा बना लेती हूँ breakfast के लिए तो यहां हमारी पुहा almost ready हो गई है तो अब बैस में lemon डाल दे रही हूँ पुहा का सबसे important ingredient lemon और इसके बाद इसमें गया यह मुंफली के दाने तो यह रहा पुरा पुहा का recipe और यह हमारा पुहा ready हो गया है तो अब आप लोग भी हमारे साथ breakfast करने के लिए तो यहां प्लेट लग गया है और बस मैं सब के लिए पुहा निकाल ले रही हूँ प्ले चलो थोड़ा थोड़ा यह भी डाल देते हैं इसे टेस्ट और भी बढ़ जाता है पुहा का करें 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 और यहां पर बच्चे खेल रहे हैं और फिर मैं यहां पर आ गई हूँ लंच बनाने के लिए तो बस यहां पर मैं अपनी ही वीडियो देख रही हूं और साथ ही साथ मैं लंच भी बनाने की तयारी कर रही हूं तो अभी मैं आ गई हूँ कीचिन में लंच बनाने के लिए तो दाल में औरेडी रख चुका हूँ और यहां पर थोड़ी सी पटल है तो इसका मैं घरता बना हूँगी और यहां पर मैंने करहाई रख दिया है गैस पर और ऑईल भी डाल दिया है तो इसमें पटल को हम लोग फ्राइ कर लेंगे तो यहां पर बस पटल फ्राइ हो रही है मैं इसमें हलका सा नमक डाल देगी हूँ ताकि पटल में फ्राइ होने के साथ अंदर थोड़ा नमक भी चला जाए तो इसे जो पटल का टेस्ट न थोड़ा अच्छा आएगा और उसकी बाद फिर हम लोग इसकी फिलिंग्स तयार कर जो कि हमें पटल के अंदर भरना है तो चलो यहां पर अभी मैंने कढाई रख दिया है गैस पर और उसी कढाई में मैंने थोड़ा और ओल डाल दिया है और इसमें बहुत सारे प्यास मेंने कटकर के डाल दी है और मैं स्लाइस में यहां पर प्यास कटकी हूँ और दूसरे स कोई होते हैं मैं उसे डाल दी और मैं इसमें अदरक ये बिलकुल भूंगक्收ard है और यहां पे इसका फिलिंक्स बिल को क्या भून तैयार हो गया है और यह बहुत धी यम satu बनते हैं बहुत टेश्टी बनती है और इस तरीके से मेरी मम्मी बनाती है तो मैं उनी की रेसिपी यूज की हूँ और ये सब तो हम लोग मम्मी का देख देख के ही बस सीख लेते हैं ये सारे रेसिपी तो अभी मैं यहाँ पर अगेन कढाई में ओयल डाल दे रही हूँ आलू चप बना लिया तो बस मैंने सब चलो आलू चप ही बना लेते हैं तो बस यहाँ पर मेरी आलू चप बन रही है है पर चप बना लेते हैं करूल चप बना लेते हैं है लेते हैं कर नान चे बना लेते हैं भो ँचलो अभी मैं अल review झाल झाल परक जा रहे हैं क्योंकि काफी टाइम से लोग को पार्क लेकर नहीं गया बाहर से आने के बाद बीजी बीजी चलगा था और आज हमारे साथ खुश्व भी है पार्क जाने के लिए अरे वाँ पार्क लेने तब तक बारे से स्टार्ट हो गई तो फिर अम लोग थोरे देर रुख गय थे तो इस वज़से थोरा गिला गिला सा हो गया है और बच्चे अच्छे से खेल नहीं पाए अच्छे से इंज्ड़ान नहीं कर पाए बस हम लोग वाक किये और थोड़ा बहुत ही बच्चे खेल पार्क में शुलाए टार्क में आपरा घ्टलाए पार्क में बच्चे ओंता लborg raise ज्ट बच्चे छिये खेले पकी सबस्राजड़ा बीकिंगे रहांइ वग इम्रेख ये खेले का ये बदे खेल कई व पही जो नाह जो जो एो जाँ जो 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 झाल झाल और बस यहाँ पे बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं पार्क में और यहाँ पी फार्क में घूमने के बाद बच्चे खेलिए हम लोगों ने वाकिंग कर लिया और मौसम बहुत ही सुहाना था मिंस देखिए आप देख सकते हैं बादल भी दिखे रहा हैं इस बहुत घना बादल था और हम लोग जोजी कि कहीं तेज की बारिस ना जाए बस हम लोग चल दिये हैं घर की तरफ और यहाँ पे स्लो मुशन में एक चोटा सा क्लिप था हमारा जोकि मैं आप लोगों के साथ सेर कर यह हूं कडी तो करने लोगों कическая वीडियो के पसंद आया अफ अग Caitlin कर दिजिएगा बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दिजिएक हो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेग प्लीस मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिएगा और फिर मिलते हैं आपसे नेक्स में तपके लिए बाँ बाई टेक्यार एंड सी यू इन नेक्स ब्लॉग बाई टो